नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार bssc mains का पोस्ट वाइज रिजल्ट कब तक जारी किए जा सकते हैं, क्योंकि आज 13 मार्च है और अभी तक रिजल्ट नहीं जारी किए गए हैं, जिससे कि कई छात्रों के मन में दुविधा बना हुआ है कि उनका सिलेक्शन आगे के चरण के लिए किया जाएगा या नहीं। क्योंकि आप सभी को पता है कि बिहार bssc mains का रिजल्ट मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स पर जारी किए गए हैं। साथ ही आयोग के द्वारा अभी तक टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है, जिससे कि सभी छात्रों के मन में टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड अभी तक कंफ्यूजन बना हुआ है। तो चलिए जानते हैं बिहार bssc mains का पोस्ट वाइज रिजल्ट कब तक जारी किए जा सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि बिहार bssc mains का रिजल्ट 25 फरवरी को जारी किया गया था, जो कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स पर रिजल्ट जारी किया गया था। 25 फरवरी तक रिजल्ट बिल्कुल भी तैयार नहीं था, लेकिन आयोग ने मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स पर रिजल्ट जारी कर रिजल्ट के रूप में छात्रों को लॉलीपॉप थमा दिया। और 25 फरवरी के नोटिस में ही बताया गया था कि आपका रिजल्ट पोस्ट वाइज जारी किया जाएगा, लेकिन आज 13 मार्च हो चुके हैं, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं जारी किए गए हैं। और आयोग ने सभी छात्रों को कंफ्यूजन में डालने के लिए पहले तो टाइपिंग टेस्ट का टेंडर डेट आगे बढ़ा दिया गया। टेंडर डेट 15 मार्च करने के बाद आयोग की तरफ से कहा गया कि आपका टाइपिंग टेस्ट 15 मार्च के बाद लिया जाएगा, लेकिन आज 13 मार्च हो चुके हैं, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं जारी किया गया है। और आयोग 15 मार्च के बाद टाइपिंग टेस्ट लेने की बात कह रहे हैं। और आयोग की तरफ से न ही अभी टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड सभी बातों को क्लियर किया गया है कि टाइपिंग टेस्ट किस लेआउट में लिए जाएंगे। तो आप लोग बिल्कुल भी घबराएं नहीं, आपका रिजल्ट 15 मार्च तक जारी कर दिया जाएगा। 15 मार्च तक आपका रिजल्ट निश्चित ही जारी कर दिया जाएगा। और आयोग से हमारी यही रिक्वेस्ट है कि वे टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड सभी बातों को क्लियर कर दे, जिससे कि सभी छात्रों के कंफ्यूजन दूर हो सके। तो आप लोग 15 मार्च तक इंतज़ार ज़रूर करें, क्योंकि इंतज़ार करने के अलावा आपके पास कोई और चारा नहीं है। तो रिजल्ट के रिगार्डिंग जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।